हेलो फ्रेंड्स आपका मेरे चैनल पर स्वागत है अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिये हुए रहर सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें आज मैं बना रही हूँ एक ब्रियानी जो मैं कुछ नए अंदाज में बनाऊंगी इसमें मैंने बहुत सारी सब्सक्राइब को यूज किया है जिसको आप खाते ही रह जाएंगे इसके लिए मैंने लिया है आठ अंडे इनको पहले से उबाल लिया है थोड़ी सी कटी हुई बीन्स एक शुमला मिर्च थोड़ी सी गोभी एक गाजब थोड़ा सा देशी गी एक प्याज इसको लंबा-लंबा काट लिया है एक आलू इसको छोटे-छोटे काट लिया है थोड़ी से मट़के दाने हारी मिर्च लहसुन अद्रका पेश चावल इनको मैंने पहले सुबाल कर तयार कर लिया है दस्य बारे काली मिर्च, दो बड़ी इलाइची, दो दालचीनी, आधी चम्मच जीरा, दो से तीन तेश पत्ते, थोड़ा सा केसर इसको दूद में भी गोलिया है दो छोटी इलाइची, तीन से चार लॉंग, एक चम्मच गरम मसाला, दो चुटकी पीला फूर कलर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, नमक, एक चम्मच बिर्यानी मसाला अब हम गैस पर कराई रखेंगे, उसकी गरम होने पर दो चम्मच देशी घी जाले जब घी करम हो जाए उसमें अंडे डाले अंडो को हमें गुलाब होने तक तलना है अंडे गुलाब हो चुके है उनको हम एक बत्र में निकाल लेंगे फिर उसी कड़ाई में जीरा डाले बड़े इलाइची, छोटी इलाइची, काली मिर्च, तेज पत्ते सब को डाल कर चला लेंगे गैस को मीडियम कर लें फिर प्याज डालें प्याज को गुलाब होने तक भूल लें अद्रग हरी में इस लेशन का पेस्ट डालें अच्छे से मिला लें फिर आलू मटग, गाजर, गोभी, बीन्स सब को डाल कर चला लेंगे मैंने भी इसने शिम्ला मिर्च डाली है कि यह शिम्ला मिर्च जल्दी पक जाती है शिम्ला मिर्च को हम बाद में डालेंगे नमंग डालें स्वात के नुसाथ फिर कडाय का डखकर बन करके सब्जी को पकने देंगे बीच बीच में हम चैक कर लेंगे कि हमाई सब्जी आं पक चुकी है या नहीं आप शिम्ला मिर्च डालेंगे और सब्जीयों को एक बाद चला लेंगे फिर ढखकर बन करके फिर पकने देंगे आप हमाई सब्जी पक चुकी है उसमें गर मसाला डालें बिर्यानी मसाला लाल मिर्च सबको डालके अच्छे से मिला लेंगे आप हमाई सब्जी तयार हो चुकी है उसको हम एक बड़त में निकाल लेंगे फिर गैस पकड़ाई रखेंगे उसमें दो चमस गी डालें गैस को हम को दीमे रखना है फिर चावल डालेंगे चावलो को फैला लेंगे फिर तयार की हुई सब्जी डालें उसको बेच्छे से फैला लेंगे फिर अंडे धनिया पत्ति फिर से चावल डालेंगे अब सब्जी डालेंगे फिर अंडे डालेंगे फिर एक और ले चावल की लगाएंगे फिर उपर से केसर डालेंगे पीला रंग दो से तीन चमस देजी घी फिर इसका ढखकर बंद करेंगे दो मिनिट के लिए दीमी गैस पर रखेंगे उपर से बिर्यानी मसाला डालेंगे ढखकर बंद कर देंगे फिर धनिया पत्ती हमारी एक बिर्यानी बन का तियार है चलिए हम इसको एक प्लेट में सरफ करते हैं करते हमारी प्लेट में आखके लिए ढबड़ कर देजी में आखके लिए हुआ हुआ है आपको मेरी वीडियो कैसे लगी आप कमेंड करके ज़रूर बताइए मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, थैंक यू